नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज, और इस सीरीज की आज हम एक सौ चौबीसवीं क्लास यहाँ पे कवर करेंगे। आज की क्लास में भी आपको जीके के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो आपसे अलग अलग एग्जाम्स में पूछे गए होते हैं एज it is यहाँ पर देखने को मिलते हैं, उनकी लैंग्वेज देखने को मिलती है, किस टाइप के हैं, किस पैटर्न में पूछे जा रहे हैं, वो सारा आइडिया आपको इस सीरीज के माध्यम से मिलता है। और इन क्वेश्चंस को केवल क्वेश्चन आंसर के रूप में कवर नहीं करते, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ करते हैं, जिससे आपका रिवीजन और कॉन्सेप्ट भी और अच्छे से क्लियर होता रहता है। अगर आपने इस प्रैक्टिस सेट सीरीज की हमारी प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस की प्रमुख विशेषता है? तो कौन सी विशेषता है उन्नीस सौ उन्नीस की, आपने बताना है। देखिए, जो उन्नीस सौ उन्नीस का भारत शासन अधिनियम था, इसे किस अन्य नाम से जाना जाता है? पहला क्वेश्चन तो आपका यह बनता है। इस अधिनियम को मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट के नाम से जाना जाता है। उस समय मॉन्टेग्यू भारत सचिव था और जो चेम्सफोर्ड था वो भारत का वाइसरॉय था। तो इस अधिनियम को जो उन्नीस सौ उन्नीस में आया था, किस नाम से जाना जाता है? Montagu Chelmsford act. इस एक्ट के माध्यम से प्रांतों की कार्यकारी सरकार में द्वैध शासन की शुरुआत करी गई। कई बार हमने देखा है, पेपर में आया है कि भारत में प्रांतों में द्वैध शासन की शुरुआत किस अधिनियम के तहत करी गई? उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम, जिसे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम कहते हैं। इसी एक्ट के माध्यम से केंद्र के द्वारा प्रांतों को विधायी अधिकार हस्तांतरित भी किए गए, यानी उनको कुछ विषय दिए गए, कुछ अधिकार दिए गए जिस पर प्रांत भी कानून बना सके। ये दोनों काम इसी एक्ट के माध्यम से हुए थे। जबकि मुसलमानों के लिए अलग सांप्रदायिक निर्वाचन क्षेत्र की मांग, इसकी शुरुआत कब होती है? उन्नीस सौ नौ का जो अधिनियम था उसके तहत होती है। उन्नीस सौ नौ वाले को मॉर्ले मिंटो अधिनियम भी कहते हैं। तो पृथक निर्वाचन, सांप्रदायिक निर्वाचन की शुरुआत ये उन्नीस सौ नौ के तहत होती है, यानी ये वाला आपका इसकी विशेषता नहीं है। पहला और तीसरा यहां पर सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है हमारा, सर्वोच्च न्यायालय ने किस फैसले में कहा कि मौलिक अधिकार पवित्र हैं और संसद के पास उनमें संशोधन करने की शक्ति नहीं है? देखिए, जो इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल डिसीजंस हैं, फैसले हैं, जो आपके केस हैं, जैसे गोलकनाथ केस हो गया, केशवानंद भारती केस हो गया, Minerva Mills case, Berubari case, Maneka Gandhi case, इन सब के ऊपर बहुत जल्दी एक डिटेल्ड वीडियो लेकर आऊंगा जिसमें हम इन सब केस के बिल्कुल जो टू the point notes हैं, केवल उन पॉइंट्स को जिनको लेकर क्वेश्चन बनता है, जिनका बेसिक हम उन वीडियोस में कवर कर जाएंगे, जिससे आपके इन केसेस से कोई भी क्वेश्चन कभी भी बने आप उसे आसानी से क्लियर कर जाएंगे। बहुत जल्दी इन जो सारे हमारे इंपॉर्टेंट केसेस हैं इनके ऊपर एक सिंगल वीडियो आपको देखने को मिलेगा पॉलिटी की सीरीज में।
अगर हम प्रश्न की बात करें, किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मौलिक अधिकार पवित्र हैं और संसद उनमें संशोधन नहीं कर सकती, ये सुप्रीम कोर्ट ने गोलकनाथ केस में कहा था। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। गोलकनाथ केस जो था पूरा इसका नाम गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य केस था, शॉर्ट में गोलकनाथ केस कहते हैं। और उन्नीस सौ सड़सठ में इसका फैसला आता है और इसी में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकते। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में राज्य की परिभाषा का उल्लेख है? संविधान में राज्य की परिभाषा कहां पर दी गई है? संविधान में राज्य की परिभाषा आर्टिकल बारह में दी गई है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। इसके अलावा एक जगह पर और है जहां पर राज्य की परिभाषा दी गई है, वो है आपका आर्टिकल छत्तीस। लेकिन ज्यादातर आर्टिकल बारह ही पूछा जाता है कि जो राज्य शब्द है कि संविधान में किसको राज्य माना गया है, किसके लिए राज्य शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, राज्य शब्द को व्याख्या किया गया है कहां पर, आर्टिकल बारह में। ठीक है, साइड में आपने छत्तीस को भी याद करना है जो डी पी एस पी का पहला आर्टिकल है, वहां पर भी राज्य को डिफाइन किया गया है। नेक्स्ट है, रोलिंग प्लान की अवधारणा कब लागू हुई थी? देखिए, रोलिंग प्लान जिसे अनवरत योजना के नाम से जाना जाता है हिंदी में, पांचवी पंचवर्षीय योजना जब चल रही थी भारत में, उसको एक साल पहले खत्म किया गया। पांचवी पंचवर्षीय योजना की शुरुआत उन्नीस सौ चौहत्तर में होती है। इस योजना ने खत्म होना था नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। पंचवर्षीय योजना है लेकिन इसको एक साल पहले ही खत्म कर दिया जाता है उन्नीस सौ अठहत्तर में। ये क्वेश्चन पेपर में आया था, कौन सी पंचवर्षीय योजना एक साल पूर्व ही खत्म कर दी गई थी? पांचवी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अठहत्तर में इसको खत्म किया गया और इसकी जगह पर रोलिंग प्लान भारत में शुरू किया गया। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। रोलिंग प्लान जब केंद्र में जनता पार्टी की सरकार आई उनके द्वारा शुरू किया गया था। भारत में रोलिंग प्लान को शुरू करने का श्रेय किसको जाता है? जनता पार्टी की सरकार को तो जाता है, मोरारजी देसाई उस समय प्रधानमंत्री थे। लेकिन अगर किसी व्यक्ति का नाम पूछेगा तो आप डी टी लकड़वाला का नाम बताएंगे। भारत में इसको लागू करवाने का जो श्रेय जाता है वो इन्हीं को जाता है। ठीक है, जो रोलिंग प्लान है इसकी अवधारणा किसने दी थी? ये क्वेश्चन भी बन सकता है। इसकी अवधारणा गुन्नार मिर्डल के द्वारा दी गई थी। ठीक है, इसको आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, एक अनवीनीकृत ऊर्जा का स्रोत कौन सा होगा? अनवीनीकृत ऊर्जा यानी नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का स्रोत क्या है? तो इनमें से आपने बताना है नॉन रिन्यूएबल एनर्जी कौन सी है, किसको कहते हैं। जब हमने ज्योग्राफी की डिटेल क्लास कवर करी थी उसमें हमने एक वीडियो में देखा था भारत के ऊर्जा संसाधनों के बारे में। उसमें हमने सारी एनर्जियों के बारे में, अलग अलग प्रकार की एनर्जी, उनका कैटेगराइज सबको वहां पर कवर किया था। और आपसे एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन बन भी चुका है। देखिए, नवीकरणीय ऊर्जा और अनवीकरणीय ऊर्जा यानी रिन्यूएबल एनर्जी और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी होती क्या है? रिन्यूएबल एनर्जी वो होती है जब किसी एनर्जी का जो सोर्स होता है उसके उपयोग हम दोबारा कर सकते हैं, जो खत्म नहीं होती है, जिसका प्रयोग हम लगातार कर सकते हैं। जैसे हमारी सोलर एनर्जी है, वायु एनर्जी है, इसके अलावा बायोगैस है, पवन एनर्जी है, इन सब का प्रयोग निरंतर हम करते रहेंगे, ये असीमित है, इन पर ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर प्रदूषण ज्यादा बढ़ता भी रहता है तो भी इनको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। ये सब के सब कैसे हैं? अक्षय हैं, कभी क्षय नहीं होंगे। कुछ एनर्जी के स्रोत ऐसे होते हैं जो जिनकी मात्रा सीमित है, जैसे पेट्रोलियम हो गया, कोयला हो गया, परमाणु ऊर्जा हो गया, प्राकृतिक गैस हो गई, ये सब हमारे क्या हैं? गैर नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं, यानी अनवीनीकृत ऊर्जा के स्रोत हैं। तो अनवीनीकृत में सबसे प्रमुख कौन होता है? पेट्रोलियम। इसके अलावा प्राकृतिक गैस भी इसी में आती है, परमाणु ऊर्जा, कोयला, वो सब इसी में आते हैं जिनके सोर्स हमारे पास सीमित हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित लोकसभा और उनके चुनाव वर्ष में कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ आपको लोकसभा का क्रम दिया है, दूसरी तरफ उसके लिए चुनाव कब हुए आपको वो दिया है। तो आपको पूरी टाइमलाइन पता होनी चाहिए। कई बार पूछ लेता है कि बारहवीं लोकसभा का कार्यकाल बताइए, दसवीं लोकसभा का बताइए, वर्तमान में कौन सी चल रही है, इस तरीके से। तो आपको टाइमलाइन पता होना चाहिए तो ही आप इस टाइप के क्वेश्चन को कर पाएंगे, पेपर में पूछा जाता है। पहली लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुए थे, ठीक है। दूसरी लोकसभा के चुनाव पांच साल बाद होते हैं उन्नीस सौ सत्तावन, यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी के चुनाव बासठ में होते हैं, वहां पर कोई दिक्कत नहीं है। फिर चौथी लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ सड़सठ में होते हैं, यहां पर भी कोई दिक्कत नहीं है। यहां से तो पांच पांच साल करके चलता है। जो पांचवी लोकसभा के चुनाव हुए वो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए। छठी लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ सतहत्तर में हुए। सातवीं लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ अस्सी में, आठवीं के उन्नीस सौ चौरासी में, जो नौवीं लोकसभा थी उसके चुनाव उन्नीस सौ नवासी में कराए गए। दसवीं लोकसभा के चुनाव उन्नीस सौ इक्यानवे में होते हैं। उसके बाद ग्यारहवीं लोकसभा आती है उन्नीस सौ छियानवे में, फिर बारहवीं लोकसभा आती है उन्नीस सौ अट्ठानवे में, फिर आती है तेरहवीं लोकसभा उन्नीस सौ निन्यानवे, उसके बाद फिर रेगुलर चलता है चौदहवीं दो हज़ार चार में, पंद्रहवीं दो हज़ार नौ में, सोलहवीं दो हज़ार चौदह में और सत्रहवीं लोकसभा जो वर्तमान में चल रही है जिसके चुनाव दो हज़ार उन्नीस में हुए थे। अब देखिए आपसे पूछा है तेरहवीं लोकसभा उन्नीस सौ निन्यानवे में होती है, आपका सही है, हमने यहां पर देखा तेरहवीं लोकसभा हुई, ग्यारहवीं उन्नीस सौ छियानवे में हुई, नौवीं लोकसभा उन्नीस सौ नवासी में हुई, ये भी सही है। दसवीं लोकसभा उन्नीस सौ नब्बे में हुई, उन्नीस सौ नब्बे में कोई चुनाव नहीं हुए थे, दसवीं लोकसभा का चुनाव उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, तो ऑप्शन डी यहां पर गलत हो जाएगा। तो आपको उन्नीस सौ सरसठ तक तो पांच पांच साल चेक करके चलना है, उसके बाद चेंज होता है। इकहत्तर वाले चुनाव एक साल पहले हो जाते हैं, उसके बाद सतहत्तर, अस्सी, चौरासी, नवासी, इक्यानवे, छियानवे, नब्बे, अट्ठासी, निन्यानवे और फिर दो हज़ार चार के बाद नॉर्मल चलता है। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के अंतर्गत लक्षित समूह है? यानी एक योजना है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना, यह योजना किसके लिए चलाई गई है? सिंपल सा क्वेश्चन ये है। इस योजना की शुरुआत दो हज़ार बीस में करी गई थी और किस मंत्रालय ने शुरू करी थी, इसको भी ध्यान रखना। योजना आवास एवं शहरी मंत्रालय के द्वारा इस योजना को शुरू किया गया। योजना का नाम है प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना और यह योजना जो फुटपाथ विक्रेता हैं उनके लिए शुरू की गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। काफी इंपॉर्टेंट योजना है। जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, रेहड़ी वाले होते हैं, फुटपाथ विक्रेता, उनके लिए एक योजना शुरू करी गई थी प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना। इस योजना के तहत इनको पचास हजार तक का लोन दिया जाता है, जिससे ये अपना काम और उसका विस्तार कर सके। ठीक है, तो किसके लिए है, किसने शुरू करी है, यानी मंत्रालय कौन सा था और कब शुरू हुई है, हमने यहां पर देखा। नेक्स्ट है, सीरी शहर और सीरी का दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? तो सीरी का किला बहुत बार आपने देखा होगा प्रीवियस ईयर के पेपर्स में। सीरी का किला आपके दिल्ली के नजदीक है और इसका निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। क्वेश्चन आता है, अलाउद्दीन खिलजी ने सैनिकों के लिए एक दुर्ग का निर्माण करवाया था दिल्ली में, उसका नाम क्या था? उसका नाम था सीरी का किला। ठीक है, सीरी दुर्ग ही उसको कहा जाता था। अलाउद्दीन खिलजी ने इस सीरी दुर्ग को तेरह सौ चार में अपनी राजधानी भी बनाई थी, इसको भी ध्यान रखना। ठीक है, नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय ने निजता के अधिकार को संविधान के किस मूलभूत अधिकार के अधीन रखा है? तो देखिए, जो राइट टू प्राइवेसी है, निजता का अधिकार हमारे संविधान में उल्लेखित नहीं है, लेकिन किस आर्टिकल में उसे निहित माना गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, वो है आर्टिकल इक्कीस। जो आर्टिकल इक्कीस है हमारा, जैसे मैंने पहले भी कई बार कहा है, हमारे जितने भी प्रकार की स्वतंत्रता है जो हमारे जीवन के साथ जुड़े हुए हैं, उन सबको इसी आर्टिकल में माना गया है। चाहे वो विदेश घूमने जाने का अधिकार हो, अपनी मर्जी से विवाह का अधिकार हो, चाहे वो राइट टू प्राइवेसी हो, वो सारे अधिकार जो हमारे जीवन से जुड़े हुए हैं, हमारी पर्सनल स्वतंत्रता से जुड़े हुए हैं, वो सब किसमें है? इसी आर्टिकल इक्कीस में है। और आर्टिकल इक्कीस मेनली किस पे जुड़ा हुआ है? प्राण और दैहिक स्वतंत्रता से आर्टिकल इक्कीस जुड़ा हुआ है। तो जितने भी ऐसे हमारी चीजें हैं जो हमारे जीवन के साथ जुड़े हुए हैं, हमारी लाइफ के साथ जुड़ी हैं, वो सब इसी में माना गया है। राइट टू प्राइवेसी को भी इसी में माना गया है। ठीक है, कई बार क्वेश्चन आता है कि विदेश जाने का अधिकार किस में है, तो वो भी इसी में है। ठीक है, भीतरी ग्रह यानी इनर प्लैनेट्स पाए जाते हैं। अभी तक क्वेश्चन आता था कि इनमें से कौन सा भीतरी ग्रह है, कौन सा बाहरी ग्रह है। अब पूछ लिया भीतरी ग्रह पाए कहां पर जाते हैं, तो आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर होना चाहिए तो ही आप आंसर्स कर पाते हैं, क्योंकि अगर एग्जामिनर ने क्वेश्चन को थोड़ा सा भी घुमा दिया, जो आपने रटा है वो फिर आपके काम नहीं आएगा। इसीलिए साथ साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को देखते हुए चलना, ताकि आपके जो पूरे कॉन्सेप्ट हैं उस क्वेश्चन से जुड़े हुए जितने फैक्ट हैं एक साथ कवर हो जाए। देखिए, हमारे सोलर सिस्टम में आठ प्लैनेट्स हैं।
इधर आपका सूर्य हो गया, ठीक है, सूर्य के सबसे नजदीक होता है बुध, उसके बाद आता है शुक्र, फिर आती है पृथ्वी और फिर आता है यहां पर मंगल ग्रह। मंगल ग्रह के बाद यहां पर बृहस्पति ग्रह आता है जिसे हम जुपिटर कहते हैं, ठीक है। जो ये शुरुआती ग्रह हैं हमारे, इनको बोला जाता है आंतरिक ग्रह या भीतरी ग्रह। बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। इधर हमारा सूर्य हो गया, इधर हमारा जुपिटर, इसके पीछे शनि हो गया, फिर आपका अरुण हो गया और फिर आपका वरुण हो गया। ये हो गए पीछे के चार हो गए हमारे बाहरी ग्रह। अब देखिए जो मंगल है और ये जो जुपिटर है, इनके बीच में हमारी एक बेल्ट पाई जाती है जिसे क्षुद्र ग्रह बेल्ट कहते हैं, एस्टेरॉइड बेल्ट कहते हैं। क्वेश्चन आता है कि क्षुद्र ग्रह किन ग्रहों के बीच पाए जाते हैं, तो क्षुद्र ग्रह हमेशा मंगल और बृहस्पति के बीच पाए जाते हैं। इस बेल्ट के इधर के चार ग्रहों को आंतरिक ग्रह कहते हैं और इस बेल्ट के बाहर के चार ग्रहों को बाहरी ग्रह कहा जाता है। तो किस किस के बीच में है? सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के मध्य में होते हैं आंतरिक ग्रह। अब आपके तीन कॉन्सेप्ट यहां पर क्लियर हो गए। पहला, इनर प्लैनेट्स कौन कौन से होते हैं, आउटर प्लैनेट्स कौन कौन से होते हैं। इसके अलावा आपका ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया कि जो क्षुद्र ग्रह होते हैं हमारे एस्टेरॉइड्स होते हैं, वो कहां पर पाए जाते हैं। एस्टेरॉइड कभी यहां नहीं पाए जाते या यहां नहीं पाए जाते, एस्टेरॉइड हमेशा मंगल और जुपिटर के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है, एस्टेरॉइड बेल्ट में पाए जाते हैं, ठीक है। तो सूर्य और क्षुद्र ग्रहों की पट्टी के मध्य में होते हैं भीतरी ग्रह, ठीक है। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत में जवाबित का सही आशय क्या था? तो दिल्ली सल्तनत में जवाबित किससे संबंधित था, आपने बताना है। देखिए दिल्ली सल्तनत में सुल्तान के द्वारा शरीयत के अलावा राजकाज चलाने के लिए जो नियम बनाए जाते थे उनको जवाबित कहा जाता था। तो जवाबित क्या हो गए? ऐसे कानून जो सुल्तान के द्वारा बनाए गए हैं, शरीयत के अलावा जो कानून बनाए गए हैं, जो उस समय पूरा शासन चलता था वो सारा का सारा शरीयत के अनुसार चलता था, उसके अलावा कुछ नियम बनाए गए थे सुल्तान के द्वारा, उन्हीं को कहा जाता था जवाबित। इसको ध्यान रखेंगे, पूछा गया है। नेक्स्ट है, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध के संदर्भ में निम्न में से असत्य कथन को चुनिए। चलिए देखते हैं यहां पर गलत कौन सा है। पहला, यह युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के मध्य में हुआ, यह पॉइंट आपका सही है। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में होता है अंग्रेज और टीपू सुल्तान के बीच में। इधर अंग्रेजों का नेतृत्व वेलेजली कर रहा था। इस युद्ध में टीपू सुल्तान मारा गया, ये वाला पॉइंट भी आपका सही है। इसी युद्ध में टीपू सुल्तान मारा जाता है। इस युद्ध में विजय के बाद अंग्रेजों ने मैसूर को अपने साम्राज्य में मिला दिया, ये गलत हो जाएगा।
अंग्रेजों ने मैसूर को अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया। मैसूर पर पहले एक राजवंश शासन करता था जिसे वोडियार राजवंश कहा जाता था। इस वोडियार राजवंश को गद्दी से हटाकर हैदर अली, जो टीपू सुल्तान का बाप था, वो गद्दी पर बैठा था। तो जब हैदर अली और टीपू सुल्तान, हैदर अली पहले ही मारा जा चुका था, चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान भी मारा गया। अंग्रेजों ने जीतने के बाद इस वोडियार वंश को दोबारा मैसूर की गद्दी पर बैठाया और इन राजाओं के साथ सहायक संधि यहां पर अपनी कर ली। ठीक है, तो अपने साम्राज्य में नहीं मिलाया था, इसको ध्यान रखना। वोडियार वंश को वापस गद्दी पर बैठा दिया था। इस युद्ध के समय गवर्नर जनरल वेलेजली था, यह पॉइंट भी आपका सही है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? चलिए देखते हैं। पहला, ग्राम सभा स्थानीय नागरिकों की आम सभा होती है। दूसरा दिया है, ग्राम पंचायत ग्राम सभा से ऊपर होती है। दोनों स्टेटमेंट आपके यहां पर सही हो जाएंगे। देखिए ग्राम सभा क्या होती है। ग्राम सभा, मान लीजिए कोई ग्राम है, उसके अंदर जितने भी वयस्क व्यक्ति हैं जिनका नाम वोट लिस्ट में है, वो सारे के सारे ग्राम सभा के मेंबर होते हैं। ठीक है, ग्राम पंचायत के नहीं होते। ग्राम पंचायत के लिए चुनाव होगा, उसी ग्राम सभा के लोग चुनाव लड़ेंगे, इक्कीस साल के ऊपर जो भी होगा, और फिर एक ग्राम पंचायत बनती है। जबकि ग्राम सभा में गांव का हर व्यक्ति जो वयस्क है और वोट लिस्ट में उसका नाम है, वो ग्राम सभा में शामिल होता है। तो स्थानीय नागरिकों की ये एक आम सभा होती है। ग्राम पंचायत ग्राम सभा से ऊपर होती है क्योंकि ग्राम सभा कोई फैसले नहीं लेती, ये केवल सिफारिश करती है। कोई भी अगर निर्णय लेना हो, ग्राम सभा सिफारिश करती है ग्राम पंचायत से। इसको इस तरीके से समझ लीजिए, ग्राम पंचायत यहां पर कार्यकारिणी होती है, मेन जो मेन काम करेगी वो ग्राम पंचायत करती है। ग्राम सभा केवल एक सभा है जो सिफारिश देने का काम करती है, सलाह देने का काम करती है। ठीक है, तो ऑप्शन सी आपका दोनों सही है, यहां पर सही हो जाएगा। हमारी जो संविधान की डिटेल सीरीज चल रही है, सत्ताईस पार्ट्स हमने कवर कर लिए हैं। लास्ट पार्ट में हमने संविधान का आपातकालीन जो प्रावधान थे उनको कवर किया। जो हमारा अगला वीडियो होगा संविधान का अट्ठाईसवां वीडियो, वो आपके पंचायती राज से संबंधित होगा और उसमें आपके पंचायती राज से जितने क्वेश्चन बनते हैं, जो जो समितियां बनी हैं, उन समितियों से क्या क्या क्वेश्चन आते हैं, वो सब उस सिंगल वीडियो में कवर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य विधान परिषद में विधानसभा को कुल सदस्य संख्या के एक तिहाई सदस्य रहते हैं, लेकिन उनकी संख्या निम्न में से किससे कम नहीं हो सकती। देखिए राज्यों में जो हमारी विधान परिषदें होती हैं, किसी भी विधान परिषद में सदस्यों की संख्या कैसे निकाली जाती है? उस राज्य की विधानसभा का एक तिहाई सदस्य होता है, अधिकतम इतनी हो सकती है। यानी किसी राज्य में अगर सौ विधानसभा की सीटें हैं तो वहां पर एक तिहाई यानी विधान परिषद में कितनी सीटें होंगी? तैंतीस सीटें होंगी। ये तो अधिकतम है, किससे कम नहीं हो सकती। न्यूनतम कितना है? न्यूनतम होता है चालीस। तो अधिकतम कितनी हो सकती है विधान परिषद में? उस राज्य की विधानसभा का एक तिहाई, और न्यूनतम हो सकती है चालीस। ठीक है, ऑप्शन बी सही आंसर होगा।
डलहौजी की विलय नीति के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य का विलय सबसे बाद में किया गया था? तो विलय नीति, जिसको राज्य हड़प नीति भी कहा जाता है, इसको भारत में किसने अपनाया था? डलहौजी ने अपनाया था। इस नीति के तहत क्या करता था डलहौजी? किसी भी राज्य में अगर राजा की मृत्यु हो जाती है और उसका कोई पुरुष उत्तराधिकारी नहीं है तो उस राज्य को कोई अधिकार नहीं था कि वो किसी को गोद ले सके। वो पूरा का पूरा राज्य अंग्रेजी साम्राज्य में मिल जाता था। ठीक है, अंग्रेज उस पर कब्जा कर लेते थे, इसलिए इस नीति को राज्य हड़प नीति भी कहा गया। इस नीति के तहत डलहौजी ने सबसे पहले जो सतारा था इसको अपने साम्राज्य में मिलाया था, यानी ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया था। सतारा को इसने अठारह सौ अड़तालीस में मिलाया था। ठीक है, तो सतारा तो अठारह सौ अड़तालीस हो गया। इसके बाद डलहौजी ने संभलपुर को ब्रिटिश साम्राज्य में मिलाया अठारह सौ पचास में। इसके बाद उदयपुर को मिलाया अठारह सौ बावन में, नागपुर को उसने अठारह सौ तिरपन में मिलाया और अंत में झांसी को मिलाया था अठारह सौ चौवन में। तो इन सब में सबसे आखिर में कौन मिला? झांसी। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। सतारा हो गया, झांसी हो गया, ये आपको कॉमनली मिल जाते हैं, लेकिन नागपुर, उदयपुर, संभलपुर इनके भी वर्ष को याद कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन आजाद हिंद फौज बचाओ समिति के नेतृत्व करता थे? देखिए, आजाद हिंद फौज बचाओ समिति, इसके बारे में हमने कुछ दिन पहले बात करी थी कि एक मुकदमा हुआ था, लाल किला मुकदमा। किससे संबंधित था? लाल किला मुकदमा दूसरे विश्व युद्ध के बाद जो आजाद हिंद फौज के सिपाही थे, अधिकारी थे, उनको अंग्रेजों ने पकड़ लिया था और उनके ऊपर एक खुली कोर्ट में केस चलाया गया। वो केस दिल्ली के लाल किला में चलाया गया और इसे बोला गया लाल किला मुकदमा। इन अधिकारियों को बचाने के लिए कांग्रेस ने भी एक बचाव समिति का गठन किया था, जिसे आजाद हिंद फौज बचाव समिति कहा गया और इसका जो अध्यक्ष था वो भूला भाई देसाई को बनाया गया था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। इस समिति में, ये जो पूरी समिति थी बचाव समिति, नेहरू भी थे, तेज बहादुर सप्रू भी थे। इसके अध्यक्ष कौन थे? भूला भाई देसाई। ठीक है, नेक्स्ट है, राजकोषीय घाटे से ब्याज भुगतान को घटाने पर हमें क्या प्राप्त होता है? तो देखिए, अगर हम राजकोषीय घाटे से ब्याज भुगतान को घटा दें तो हमें प्राथमिक घाटा मिलेगा। यानी प्राथमिक घाटा कैसे प्राप्त होगा? जब राजकोषीय घाटे से ब्याज को घटा दिया जाएगा। ये क्वेश्चन उल्टा भी कर सकता है कि प्राथमिक घाटे घाटे में ब्याज भुगतान जोड़ने पर हमें क्या मिलेगा? राजकोषीय घाटा। तो इन दोनों को आपने याद करना है कि प्राथमिक घाटा प्लस ब्याज घाटा is equal to राजकोषीय घाटा, यानी जो ब्याज भुगतान है उसको अगर हम इसमें जोड़ दें राजकोषीय मिल जाएगा, राजकोषीय में से अगर ब्याज को घटा दें तो प्राथमिक घाटा मिल जाएगा। ये क्वेश्चन भी बना है, इसको ध्यान रखेंगे। जो डिटेल सीरीज है ज्योग्राफी और संविधान की कंप्लीट हो जाएंगी तो कोशिश करेंगे इकोनॉमिक्स की सीरीज को शुरू करने का।
संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि का प्रावधान किसमें किया गया है? तो देखिए, जो हमारे लोक सेवा आयोग होते हैं, चाहे वो सेंटर पे हो चाहे वो राज्यों में हो, उनके सदस्यों और अध्यक्षों की नियुक्ति और पदावधि किसमें बताई गई है? वो बताई गई है आर्टिकल तीन सौ सोलह में। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। लोक सेवा आयोग से संबंधित जो आर्टिकल हैं वो तीन सौ पंद्रह से शुरू होते हैं। तीन सौ पंद्रह में यह बताया गया है कि राज्यों और संघ के लिए एक एक लोक सेवा आयोग होगा, वो बात इसमें है, ठीक है। और उनमें सदस्यों की नियुक्ति, अध्यक्ष की नियुक्ति, उनका कार्य अवधि, वो सब तीन सौ सोलह में बताया गया है, ठीक है। और इनको हटाना किसमें बताया गया है? वो तीन सौ सत्रह में बताया गया है। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में सहकारी समितियों का उल्लेख है? देखिए, सहकारी समितियों को लेकर क्वेश्चन आपसे बनते रहते हैं कि किस आर्टिकल्स में ये उल्लेखित है, किस भाग में है। सहकारी समितियों को लेकर संविधान में एक नया भाग जोड़ा गया था, भाग नौ ख को जोड़ा गया था और यह दो हज़ार ग्यारह में जोड़ा गया था। सत्तानवेवां संविधान संशोधन इसके लिए किया गया था, तो इसको आपने ध्यान रखना है। तो कौन सा भाग है सहकारी समितियों से? भाग नौ ख संबंधित है। आर्टिकल दो सौ तैंतालीस में ही इनको जोड़ा गया है। इसी दो सौ तैंतालीस इसी दो सौ तैंतालीस में पंचायतों से संबंधित अनुच्छेद हैं, इसी दो सौ तैंतालीस में नगरपालिकाओं के लिए हैं और इसी दो सौ तैंतालीस में सहकारी समितियों के लिए भी उल्लेख किया गया है। रॉबर्ट क्लाइव किस वर्ष भारत में आया था? देखिए, रॉबर्ट क्लाइव की बात करते हैं, भारत में अंग्रेजों को मजबूत करने का जो पूरा श्रेय जाता है वो इसी रॉबर्ट क्लाइव को जाता है। बंगाल का पहला गवर्नर कौन था? रॉबर्ट क्लाइव था। प्लासी का युद्ध जब हुआ उसमें अंग्रेज जीते थे, बंगाल के नवाब को हराया था। उस समय भी कौन था यहां पर नेतृत्वकर्ता? रॉबर्ट क्लाइव था। रॉबर्ट क्लाइव की बात करें, ये भारत आया था सत्रह सौ तैंतालीस में आया था, ठीक है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। सत्रह सौ पच्चीस में इसका जन्म होता है। अट्ठारह साल की उम्र में क्लर्क बनकर यह भारत में आता है। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में अंग्रेजों का नेतृत्व करता है और सत्तावन से लेकर साठ तक यह बंगाल का गवर्नर रहता है। फिर जब बक्सर का युद्ध अंग्रेज जीत जाते हैं, अंग्रेजों की स्थिति को और मजबूत करने के लिए इसी को वापस गवर्नर बनाकर भेजा जाता है। सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ सड़सठ तक ये दूसरी बार बंगाल का गवर्नर रहता है। भारत से ये अंतिम बार सत्रह सौ सड़सठ में वापस गया था। तो आया तैंतालीस में था, सड़सठ में ये अंततः भारत से लौट गया था। जब ये ब्रिटेन वापस गया तो इसके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगे। बाद में ये भ्रष्टाचार के आरोपों से मुक्त हो गया, लेकिन यह आत्महत्या कर लेता है। क्वेश्चन पूछा जाता है इनमें से कौन सा था अंग्रेज अधिकारी जिसने भारत में भी शासन किया, अंग्रेजों को मजबूत किया और ब्रिटेन में जाकर आत्महत्या कर ली? वो भी रॉबर्ट क्लाइव था। सत्रह सौ चौहत्तर में यह आत्महत्या कर लेता है, ठीक है।
रॉबर्ट क्लाइव को लेकर के जो एक इतिहासकार हैं जिनका नाम है William Pitt, William Pitt Robert Clive को स्वर्ग से उतरा हुआ सेना नायक कहते हैं। क्वेश्चन आएगा अगर आपसे, स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक किसको कहा गया है? रॉबर्ट क्लाइव को, और किसने कहा है? विलियम पीट ने कहा है। ठीक है, तो इसको भी आपने ध्यान रखना है, क्वेश्चन बन सकता है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के बीस इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहां पर कवर किया और इन क्वेश्चंस को डिटेल के साथ, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ चीज़ों को लिंक करके कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.